Hello friends, this is Sonali Ahuja. Welcome to our channel Only Civil Service. As you know friends, हम jail prahari की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज़ कर रहे हैं, जिसमें हमने दो पेपर कंप्लीट करे हैं। हम science पोर्शन के science के जो क्वेश्चंस ट्वेंटी मार्क्स का आपको पता है jail prahari में science आता है, इसमें science में आने वाले क्वेश्चंस के दो पेपर सेट हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम इसमें कुछ और क्वेश्चंस कंप्लीट करने वाले हैं जो प्रीवियस एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। उसके साथ साथ हम उसके ऑब्जेक्टिव के जो चारों ऑप्शंस रहेंगे उनको भी हम देखेंगे ताकि आगे आने वाले और क्वेश्चंस भी आपके क्लियर हो जाए। सो हम स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन है friends, growing two or more crop simultaneously on the same field in a definite pattern is known as. एक निश्चित पैटर्न में एक ही खेत में एक साथ दो या दो से अधिक फसलों को उगाना निम्न कहलाता है। यहाँ पर आपसे पूछा है फ्रेंड्स, अगर ये एक खेत है, यहाँ पर अगर हम एक साथ एक ही खेत में दो या दो से अधिक फसलें एक साथ उगाते हैं तो इसे क्या कहा जाता है? क्रॉप रोटेशन, फसल का चक्रीकरण, विंटर क्रॉपिंग, शीतकालीन फसल, मिक्स्ड क्रॉपिंग, मिश्रित फसल, इंटर क्रॉपिंग यानी अंतर फसल, इंटर क्रॉपिंग। तो इसमें से चार ऑप्शन यहाँ पर आप देखेंगे तो इसको कहा जाता है इंटर क्रॉपिंग। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको मिक्स्ड क्रॉपिंग नहीं लगाना है, जो मिश्रित फसल होती है इसमें भी हम यही करते हैं कि एक खेत में दो या दो से ज़्यादा फसलों को लगाया जाता है, लेकिन यहाँ पर यहाँ आप देख सकते हैं जो इंटर क्रॉपिंग है उसमें दो फसलें एक निश्चित क्रम में, यहाँ पर पहले एक फसल लगाई है, फिर दूसरी फसल, फिर उसके बाद वही फसल को रिपीट किया, फिर वही फसल दूसरी, तो एक निश्चित क्रम में एक के बाद एक थोड़े थोड़ी दूरी पर दोनों फसलों को लगाया जाता है। इसलिए इसका सही आंसर क्या होगा, एक निश्चित पैटर्न यहाँ पर लिखा हुआ आया है तो इसलिए यहाँ पर आपको आंसर लगाना है इंटरक्रॉपिंग, अंतर फसल। इसका आंसर क्या होगा, अंतर फसल। दूसरे क्वेश्चन की हम बात करते हैं, plants use nitrogen which is present in the soil to prepare. पौधे मिट्टी में उपस्थित नाइट्रोजन का उपयोग खालिस्तान को तैयार करने के लिए करते हैं। पौधे जो ये होते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर उसमें जो मिट्टी में यहाँ पर नाइट्रोजन उपस्थित रहती है, इसका उपयोग क्या बनाने के लिए करते हैं? विटामिन, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन। तो आप जान, सभी जानते होंगे फ्रेंड्स के नाइट्रोजन का उपयोग, नाइट्रोजीनियस पदार्थ कौन सा है इसमें से, नाइट्रोजन से मिलकर क्या बने होते हैं, प्रोटीन। तो यहाँ पर मिट्टी में उपस्थित नाइट्रोजन क्या बनाने में मदद करती है, प्रोटीन बनाने में मदद करती है। तीसरे क्वेश्चन की हम बात करें, which of the following statement is correct about cathode anode rays. यहाँ पर पूछा है कैथोड एनोड किरणों के बारे में, इनमें से कौन सा कथन सही है। तो यहाँ आपको चार ऑप्शन दिए हैं जिसमें से आपको बताना है कि कैथोड एनोड रेस के बारे में कौन सी बात सही है। फर्स्ट ऑप्शन है the particle of anode rays are same for all elements. Anode किरणों के कण सभी तत्वों के लिए समान होते हैं।
Particles of cathode rays are same for all elements. Cathode किरणों के कण सभी तत्वों के लिए समान होते हैं। Cathode rays do not have mass. Cathode किरणों में द्रव्यमान नहीं होता। Cathode rays are not deflected in electric field. Cathode किरणें विद्युत क्षेत्र में नहीं मुड़ती। तो यहाँ फ्रेंड्स आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो यहाँ पर जो सही स्टेटमेंट है वो है कैथोड किरणें। कैथोड रेज, कैथोड किरणों के कण सभी तत्वों के लिए समान होते हैं। कैथोड किरणों के कण सबके लिए समान होते हैं। Particles of cathode rays are same for all elements. सभी एलिमेंट्स के लिए फ्रेंड्स कैथोड रेज के सभी तत्व हमेशा समान रहते हैं। और यहाँ पर जो बात दी एनोड किरणों, तो एनोड किरणों के साथ, एनोड रेज के साथ ऐसा नहीं होता। एनोड किरणें सभी तत्वों के लिए समान नहीं होती। कैथोड किरणों में द्रव्यमान पाया जाता है, यहाँ पे दिया है द्रव्यमान नहीं पाया जाता। कैथोड किरणें हमेशा नेगेटिव, ऋणात्मक होती हैं। फोर्थ हम बात करते हैं which of the following is a chemical change. यहाँ फ्रेंड्स आप ध्यान दीजिए, हर क्वेश्चन में, हर एक जितने भी हमने प्रीवियस सेट भी देखे हैं, सब में से एक केमिकल चेंज के बारे में क्वेश्चन आपसे पूछा ही जा रहा है। तो यहाँ आपको केमिकल चेंज वाला टॉपिक अच्छे से प्रिपेयर करना है। हर उसमें, हर एग्जाम में क्वेश्चन में हमें केमिकल चेंज वाला क्वेश्चन देख रहे हो। और मैं आपको हर उसमें समझा चुकी हूँ कि दो तरह के चेंज होते हैं, फिजिकल और केमिकल। केमिकल चेंज उस तरीके के चेंज को कहते हैं जिसमें उस तरीके के चेंज को कहेंगे जिसमें कोई सब्सटेंस पूरी तरीके से उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी क्या होती हैं, चेंज हो जाती हैं और फिर से हम उसको उसकी जो स्टार्टिंग स्टेज है जो उसमें वापस नहीं ला सकते। तो यहाँ पर आप चार ऑप्शन देख सकते हैं, कांच के ग्लास का टूटना। तो फ्रेंड्स अगर कांच का ग्लास टूट जाए तो कांच कांच ही रहेगा, उसमें किसी भी तरीके का कोई केमिकल चेंज नहीं होगा। सेकेंड है प्रकाश संश्लेषण। तो यहाँ आप देखते हैं फ्रेंड्स प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस पौधों में मिलती है, पौधे अपना भोजन बनाने के लिए, है ना, to make their food photosynthesis की प्रोसेस करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की प्रोसेस करते हैं, जिसमें वो सनलाइट, कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफिल की प्रेजेंस में खुद के लिए ग्लूकोज और ग्लूकोज बनाते हैं। तो इस तरीके से एक सब्सटेंस से दूसरा अलग ही तरीके का सब्सटेंस बनता है जिसको वापस से हम उसी में कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो यहाँ पर सही आंसर होगा फोटोसिंथेसिस, केमिकल। फोटोसिंथेसिस क्या है, एक तरीके का केमिकल चेंज है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, which of the following energy conversions occur in an electric iron. एक विद्युत इस्त्री में निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा रूपांतरण होता है। यहाँ आपको बताना है कि विद्युत इस्त्री जो घर पे आप इलेक्ट्रिक आयरन यूज करते होंगे उसमें एनर्जी, कौन सी एनर्जी किस तरह की एनर्जी में कन्वर्ट होती है। Electric energy is converted into chemical energy, electric energy is converted into Light energy, electric energy is converted into electrical energy, the heat energy is converted into electrical energy, the electric energy is converted into heat energy. तो यहाँ फ्रेंड्स सही आंसर होगा electric energy is converted into heat energy. जो इलेक्ट्रिक आयरन है, विद्युत इस्त्री होती है, उसमें इलेक्ट्रिक एनर्जी को हीट एनर्जी यानी विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। तो यहाँ पर किस तरीके का कन्वर्जन हो रहा है, किस तरीके का रूपांतरण हो रहा है, यहाँ पे इलेक्ट्रिक एनर्जी यानी विद्युत ऊर्जा कन्वर्ट किसमें हो रही है, ऊष्मा ऊर्जा में कन्वर्ट, हीट एनर्जी में कन्वर्ट होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं identify the micro organism from the from which the first antibiotic was obtained. उस सूक्ष्म जीव को पहचाने जिससे प्रथम प्रतिजैविक एंटीबायोटिक प्राप्त हुआ। तो यहाँ आपको तीन ऑप्शन दिए, पेनिसिलिन, राइजोपस, स्टेफाइलोकोकस। स्टेफाइलोकोकस इनमें से आपको बताना है वो कौन सा सूक्ष्म जीव है, कौन सा माइक्रोस्कोप है जिसमें से पहली बार प्रतिजैविक यानी एंटीबायोटिक को बनाया गया। तो फ्रेंड्स आप जानते हैं कि सबसे पहला जो एंटीबायोटिक बनाया गया था वो है पेनिसिलिन। सबसे पहला बनने वाला एंटीबायोटिक कौन है? पेनिसिलिन। और किसने इसकी खोज की थी, किसने इसे डिस्कवर किया था? इसको डिस्कवर करने वाले थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। किसने इसको डिस्कवर किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। और इनने पेनिसिलिन से क्या बनाया था? एक तरीका, ये एक सूक्ष्म जीव का नाम है जिनने एक एंटीबायोटिक बनाई थी, इसका नाम दिया गया पेनिसिलिन। ये पेनिसिलियम था जिसका नाम दिया गया पेनिसिलिन। तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं one atomic mass unit in kilogram will be equal to. अगर हम एक A M U atomic mass unit की बात करते हैं तो एक किलोग्राम का वेट वजन कितना होगा? एक किलोग्राम में एक परमाणु द्रव्य इकाई किसके बराबर होगी? तो यहाँ आप देख सकते हैं one point six six into ten raise to power minus twenty seven kilogram, nine point one zero two into ten raise to power minus nineteen kilogram, six point zero two three into ten raise to power minus twenty three kilogram, six point six two six into ten raise to power minus thirty four kilogram. तो यहाँ फ्रेंड सही ऑप्शन होगा कि one A M U equals to होता है one point six six into ten raise to power minus twenty seven kilogram. ये फ्रेंड्स आप याद कर लीजिए कि एक एटॉमिक मास यूनिट में कितने कितने किलोग्राम के बराबर होता है, one point six six into ten raise to power minus twenty seven kilogram के बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है the ability of a cell to divide into two equal daughter cell. एक कोशिका की दो समान अनुजात कोशिकाओं में विभाजन होने की क्षमता को, फ्रेंड्स यहाँ एक कोशिका है, एक सेल है, इसको ये अगर टूट कर दो अलग कोशिकाओं में अपने ही जैसी दो समान डॉटर सेल्स बना लेती है। तो इस तरीके की प्रोसेस को क्या कहा जाता है? फ्रेगमेंटेशन विखंडन, मल्टीपल फिजन बहुखंडन, बाइनरी फिजन द्विखंडन या फोर्थ बडिंग मुकुलन। तो इस तरीके की प्रोसेस को फ्रेंड्स क्या कहा जाता है? तो ये एक तरीके का क्या है, जब एक सेल डिवाइड होकर अपने जैसी दो डॉटर सेल बना लेती है तो ये आसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आता है और इसको कहा जाता है बाइनरी फिजन। बाइनरी फिजन ये आपको समझ में आ रहा है, विखंडन होता है लेकिन किस तरीके का? द्वि। एक ने किस कितनी कोशिकाएं बनाई? दो बनाई। एक कोशिका ने टूटकर दो कोशिकाएं अपनी जैसी, तो द्वि विखंडन किया, यानी बाइनरी यानी टू, फिजन किया, स्प्लिट होना फिजन यानी एक से दो बनी, तो ये किसमें आएगा? बाइनरी फिजन में। फ्रेंड्स यहीं आप एक और प्रोसेस प्रोसेस देख सकते हैं आसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, जिसमें आप क्या देखेंगे? बडिंग, मुकुलन। मुकुलन में क्या होता है, जो जीव होता है, जैसे यहाँ पर हम लेते हैं हाइड्रा, तो ये अपने ही जैसी एक कली यहाँ पर बनाता है, एक बड फॉर्म करता है और ये बड़े होते होते एक और हाइड्रा इसमें से क्या होता है, अलग हो जाता है। तो इस तरीके की प्रोसेस को कहा जाता है बडिंग, मुकुलन। नेक्स्ट हम बात करते हैं the length of the vocal cord in men and women is about dash and dash respectively. यहाँ आपसे पूछा है पुरुष और महिलाओं में स्वर रज्जु की लंबाई। यहाँ पर आप फ्रेंड्स आप जानते हैं कि हमारे थॉट में, थ्रोट में एक तरीके की वोकल कॉर्ड इस तरीके की दिखाई देती है, एक वोकल कॉर्ड प्रेजेंट होती है जिसे हम लैरिंग्स भी बोलते हैं, जिसे लैरिंग्स भी बोला जाता है, जो हमारे आवाज़ के लिए, हमारे गले से जो आवाज़ निकलती है उसके लिए हमारी वोकल कॉर्ड रिस्पॉन्सिबल होती है, जिसे स्वर रज्जु कहते हैं। तो इसकी लंबाई आपको मैन एंड वीमेन, महिला और पुरुष दोनों में अलग अलग देखने को मिलती है। तो यही आपसे पूछा गया है कि पुरुषों में कितनी इसकी लंबाई होती है और महिलाओं में कितने। तो जो मैन है उसमें ट्वेंटी मिलीमीटर, ट्वेंटी एम एम लंबी वोकल कॉर्ड पाई जाती है और जो विमेन है उनमें 15 मिलीमीटर यानी महिलाओं में 15 एम एम की क्या पाई जाती है, वोकल कॉर्ड पाई जाती है। तो यहाँ सही आंसर होगा मैन में 20 M M and 15 M M in female, female में 15 एम एम प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the process use to separate coloured components of a mixture is known as. यहाँ से आप, आपसे पूछा है एक मिश्रण के रंगीन घटकों को अलग करने के लिए उपयोग की जाने वाली प्रक्रिया। फ्रेंड्स आप जानते हो कि हम जो भी मिश्रण है उसको अगर मिश्रण क्या होता है, सबसे पहली चीज जब हम दो से ज़्यादा पदार्थों को एक साथ मिलाते हैं, जैसे मैंने यहाँ पानी लिया, पानी में अगर मैंने नमक मिला दिया तो ये क्या बन गया, एक तरीके का मिश्रण बन गया। रेत ली, रेत में मिट्टी, भूसा, अलग अलग चीज़ें मिला दी तो यह बन गया एक तरीके का मिश्रण बन गया। तो ये इस मिश्रण जब दो से दो चीज़ों ज़्यादा चीज़ों को हम मिला देते हैं, जब उन्हें अलग अलग करने की जो प्रक्रियाएं हैं उनके लिए अलग अलग प्रक्रियाएं यूज़ की जाती हैं। तो यहाँ पर आपको बताना है कि अगर आप किसी रंगीन घटक को अलग कर रहे हैं एक मिश्रण में से तो कौन सी प्रक्रिया इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे आपको चार प्रक्रिया दी है, डिस्टिलेशन आसवन, सब्लिमेशन ऊर्ध्वपातन, क्रिस्टलाइजेशन क्रिस्टलीकरण, क्रोमेटोग्राफी तो यहाँ पर आप जानते हैं क्रोमेटो, क्रोमेटो का मतलब होता है कलर, कलर से रिलेटेड क्या होता है क्रोमेटो। तो यहाँ पर आपसे यही पूछा है रंगीन घटकों की, कलर्ड कंपोनेंट की, तो कलर से रिलेटेड वाली चीज किसमें आ जाती है, क्रोमेटोग्राफी। तो यहाँ पर आप किस प्रक्रिया का इस्तेमाल करेंगे, क्रोमेटोग्राफी का इस्तेमाल करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर आप थोड़ा सा और समझ लीजिए, अलग स्टेप, अलग प्रोसेस के बारे में भी हो सकता है आने वाले टाइम में आपसे इस प्रोसेस से क्वेश्चन पूछा जाए। तो सबसे पहली प्रोसेस है यहाँ डिस्टिलेशन आसवन। तो डिस्टिलेशन आसवन की प्रक्रिया में ये इस्तेमाल की जाती है लिक्विड के लिए, द्रव के लिए इस्तेमाल की जाती है। जो द्रव पदार्थ है, अगर दो द्रव पदार्थों को हम क्या कर रहे हैं, उनके बॉइलिंग पॉइंट में बहुत ज़्यादा अगर अंतर है, उनके क्वथनांक में अगर बहुत ज़्यादा अंतर है, तो उनके मिश्रण को इस आसवन विधि से, डिस्टिलेशन की प्रोसेस से क्या किया जाता है, अलग-अलग किया जाता है। सेकेंड प्रोसेस है सब्लिमेशन। सब्लिमेशन की प्रोसेस सॉलिड के लिए यानी ठोस पदार्थों के लिए इस्तेमाल की जाती है। अगर कोई दो ठोस पदार्थ ऐसे मिश्रण को बना रहे हैं तो उनको अलग करने के लिए हम क्या करते हैं, सब्लिमेशन का इस्तेमाल करते हैं। तीसरा है क्रिस्टलाइजेशन। क्रिस्टलाइजेशन की प्रोसेस, क्रिस्टलीकरण की प्रक्रिया भी सॉलिड के लिए यानी जो ठोस पदार्थ हैं उन्हीं के लिए उपयोग में लाई जाती है, लेकिन इसमें अकार्बनिक ठोस पदार्थों को लिया जाता है और इसमें जो शुद्ध पदार्थ है वो अंत में क्रिस्टल का रूप ले लेते हैं, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, क्रिस्टली क्रिस्टलाइजेशन की प्रक्रिया कहा जाता है। तो इस तरीका से इसमें हमने चार प्रक्रियाएं देखी हैं जिससे मिश्रण को अलग-अलग किया जाता है, सेपरेट किया जाता है, डिस्टिलेशन, सब्लिमेशन, क्रिस्टलाइजेशन। बट हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था रंगीन घटकों को, कलर्ड कंपोनेंट्स को अलग करने के लिए, तो मैंने आपको बताया क्रोमेटो का मीनिंग क्या होता है, कलर, तो यहाँ पर क्रोमेटोग्राफी का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the structural and functional unit of nervous system. तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक और प्रकार्यात्मक इकाई है। यहाँ फ्रेंड्स आपसे पूछा गया है फंक्शनल और structural unit of nervous system. आप फ्रेंड्स सबसे पहले समझिए स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट, किसी भी सिस्टम की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट वो यूनिट, वो इकाई होती है संरचनात्मक और प्रकार्यात्मक, जिससे मिलकर वो सिस्टम, वो तंत्र बना होता है जो उसे कार्य कराने में उसकी मदद करती है, जिसकी वजह से पूरा जो तंत्र है वो कार्य करता है। तो जो हमारा नर्वस सिस्टम है, जो हमारा तंत्रिका तंत्र, उसमें कार्यात्मक इकाई, कार्य कराने वाली इकाई कौन सी है, न्यूरॉन, स्नायु। क्या होती है, न्यूरॉन। जितने भी न्यूरॉन है तंत्रिका तंत्र में, वही क्या करते हैं, पूरे एक जगह से दूसरी जगह पे सिग्नल भेजने का काम करते हैं। इसी तरीके से हमारी अगर बॉडी की पूछा जाए structural and functional unit of human body, तो आप सभी जानते हैं वो क्या होगी, सेल, कोशिका होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, Which of the following separation method should be adopted to separate an aqueous mixture of common salt contaminated with limestone? या फ्रेंड्स फिर से एक और बार आपसे सेपरेशन मेथड के ऊपर मिश्रण को अलग-अलग किस विधि से किया जाए, इस पे एक क्वेश्चन आया है। लेकिन इस बार आपसे पूछा गया, अलग आपको सिचुएशन दी है जिसमें आपसे पूछा है चूना पत्थर से संदूषित सामान्य नमक के जलीय मिश्रण को अलग करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पृथक्करण विधियों को अपनाया जाए। अगर यहाँ पर हमें क्या करना है, एक चूना पत्थर को में से जलीय मिश्रण को क्या करना है, अलग करना है, तो आप कौन सी प्रक्रिया अपनाएंगे। पहले आपको दिया है use of separating funnel and then filtration of the aqueous mixture, पृथक्कारी कीप का प्रयोग और फिर जलीय मिश्रण का निस्पंदन, distillation and then use of a separating funnel, आसवान और फिर पृथक्कारी कीप का प्रयोग। Third one is sublimation and then distillation of the aqueous mixture, ऊर्ध्वपातन और फिर जलीय मिश्रण का आसवान। Fourth one is filtration and then evaporation of aqueous mixture, निस्पंदन और फिर जलीय मिश्रण का वाष्पीकरण। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको पता है चूना पत्थर से जल को आपको अलग करना है, तो आप सबसे पहले तो क्या करोगे, फिल्ट्रेशन, छान के उसको अलग-अलग करोगे, जितना हो सकेगा फिल्ट्रेट करने की कोशिश करोगे। तो निस्पंदन, उसके बाद जो भी बचा हुआ यहाँ पे पानी रहेगा उसमें एक्वस मिक्सचर का क्या किया जाएगा, एवोपरेशन का करा जाएगा, यानी उसका वाष्पीकरण करके उसको अलग किया जाएगा। तो यहाँ कौन सी प्रक्रिया यूज की जाएगी, निस्पंदन और फिर जलीय मिश्रण का वाष्पीकरण, filtration and then evaporation of the aqueous mixture. This is the right answer. Next हम बात करते हैं, यहाँ पर आपको एक पिक्चर दिया गया है और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए हैं वन टू थ्री फोर। यहाँ पर चार ऑप्शंस में से आपको बताना है फर्स्ट का क्या नाम है, सेकंड का क्या नाम है, थर्ड का क्या फोर्थ। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी फ्रेंड्स आप सारे पेपर्स में देख सकते हैं, कोई ना कोई एक डायग्राम आपको दिया जाता है जिसमें से उसके नेम्स आपसे पूछे जाते हैं। सो आप सिर्फ थ्योरेटिकल ध्यान ना दें, थोड़ा आप डायग्राम्स को भी देखें कि किस डायग्राम्स किस तरीके से बनते हैं और उनके नाम क्या-क्या होते हैं। तो सबसे पहले यहाँ आप देख सकते हो ये आपको क्या दिया गया है, एक न्यूरॉन का डायग्राम आपको यहाँ पर दिया है, जिसके बाद अभी हम करके आए हैं कि नर्वस सिस्टम की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट, तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक और प्रक्रियात्मक इकाई क्या होती है, न्यूरॉन। उसी न्यूरॉन का चित्र यहाँ पर डायग्राम आपको देखने को मिल रहा है। इसमें आपसे सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इस तरीके से जो बीच में सेंटर बना है, यहाँ ये आपसे फर्स्ट नंबर पे पूछा है कि इसका नाम क्या है, तो ये जो बीच का सेंटर होती है ये होती है सेल बॉडी, कोशिका पिंड। इसे क्या कहा जाता है, सेल बॉडी, कोशिका पिंड। सेकंड नंबर जो आपसे पूछा है उसमें ये देखिए इधर से जो ये छोटी छोटी शाखाएं ब्रांचेस गई हुई हैं, इसका नाम सेकंड नंबर पे पूछा है। तो इन ब्रांचेस को कहा जाता है डेंड्राइट्स। इसे क्या कहा जाता है, द्रुमिका डेंड्रॉइड कहा जाता है। थर्ड जो आप देख सकते हैं कि इसकी ये जो यहाँ पर आकर मिल रहा है नीचे की इससे गई हुई शाखा। तो इस जगह पे जहाँ ये मिलते हैं यहाँ पे क्या बनाते हैं, तंत्रिकाक्ष, एक्सोन, इसे क्या कहा जाता है, एक्सोन। और जो फोर्थ आपको दिया गया है वो आपसे पूछा गया है ये सबसे लास्ट वाला एंडिंग, तो यहाँ पर ये पूरे न्यूरॉन की क्या होती है, एंड होती है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है, नर्व एंडिंग कहा जाता है, तंत्रिका फलागम कहा जाता है। तो इस तरीके से हमने चारों ऑप्शन देखी है। हमारे फर्स्ट नंबर पे क्या दिया है, सेल बॉडी, कोशिका पिंड, सेकंड पे डेंड्राइट, द्रुमिका डेंड्राइट, थर्ड पे एक्सोन, तंत्रिकाक्ष, और चौ फोर्थ पे नर्व एंडिंग, तंत्रिका फलागम। तो ये चारों ऑप्शंस हमने, हमारा सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, when does the sea breeze occur, sea breeze कब बनता है? तो सभी आप लोग जानते हैं सी ब्रिज क्या होता है, समुद्र से चलने वाली हवाएं, समुद्री समीर। तो ये कब चलती हैं? तो ये चलती हैं रात के दौरान, दिन के दौरान, पूरे दिन या वैकल्पिक दिन। तो ये आपको कहाँ कब देखने को मिलेगा sea breeze? During the day, दिन के समय क्या मिलता है, सी ब्रिज बनता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, which of the following statement is incorrect about acid. अम्ल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा गलत कथन है? यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए गए और आपसे पूछा है कि इन चारों में से अम्ल के बारे में कौन सा गलत है। तो यहाँ पहला क्वेश्चन है, अम्ल एक पदार्थ है जिसमें हाइड्रोजन आयन निहित होता है। तो फ्रेंड्स आपको सबको पता है कि जो एसिड है वो H पॉजिटिव, H ऋणात्मक आयन को देते हैं, तो इसमें ये बात सही है कि हाइड्रोजन आयन पाया जाता है। दूसरी चीज, acid turn red litmus to blue, acid Lal litmus paper को ब्लू कर देते हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ आप जानते हैं कि जो एसिड है वो नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं। Acid turns blue litmus paper to red, ना कि लाल को नीला करते। तो ये ऑप्शन क्या है, एसिड के बारे में गलत है। तो तीसरा है acid are sour to taste, अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं। तो ये बात बिल्कुल सही है कि अम्ल क्या होते हैं, स्वाद में खट्टे। आपने चखा होगा नींबू में, संतरे में, जिनमें भी एसिड पाया जाता है वो क्या होते हैं, स्वाद में खट्टे होते हैं। लेकिन अम्ल जो है रेड ब्लू लिटमस पेपर को लाल में बदल देते हैं, ना कि लाल लिटमस पेपर लाल को ब्लू में। तो ये वाला ऑप्शन क्या है यहाँ पर सही होगा कि अम्ल के बारे में कौन सी बात गलत है, acid turns red litmus to blue. Next question है, which of the following is a bilaterally symmetrical organism. निम्नलिखित में से कौन सा द्विपार्श्व सममित जीव है? फ्रेंड्स यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए और आपसे पूछा है बायलैटरली सिमेट्रिकल। बायलैटरल सिमेट्रिकल का मतलब होता है किसी भी वस्तु को इस तरीके से बीच में से काटना कि उसके दोनों भाग, लेफ्ट साइड और राइट साइड, दोनों भाग एकदम क्या हो, एक जैसे हो, बराबर हो। तो इसे कहा जाता है द्विपार्श्व सममित यानी बायलैटरल सिमेट्रिकल। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए हैं, हाइड्रा, साइकोन, स्टारफिश, केचुआ। इसमें से आपको बताना है बायलैटरल सिमेट्री यानी द्विपार्श्व सममित कौन सा है। तो इसमें से द्विपार्श्व सममित होता है अर्थ अर्थवॉर्म, केचुआ। केचुए को अगर आप काटोगे तो वो बिल्कुल लेफ्ट साइड और राइट साइड उसका बराबर होता है, यानी बायलेटरली सिमेट्रिकल। इसके अलावा जो यहाँ पर आप देख रहे हैं हाइड्रा, साइकॉन, स्टारफिश, ये radically ready radical symmetry radical symmetry इसमें पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें, the rear view mirror of the vehicle should produce, वाहन के पश्च दृष्टि दर्पणों को निर्मित करना चाहिए। उल्टा और छोटा प्रतिबिंब, अभिवर्धित और उल्टा प्रतिबिंब, अभिवर्धित और सीधा प्रतिबिंब, छोटा आभासी और सीधा प्रतिबिंब, inverted and diminish image, enlarged and inverted image, enlarged and erect image, diminished virtual and erect image. तो फ्रेंड्स आप लोग जानते हैं कि जो रियर व्यू मिरर्स होते हैं, यानी पृष्ठ पक्ष दृष्टि दर्पण, यानी पीछे की तरफ, पीछे की तरफ जो देखने के लिए वाहनों में, व्हीकल्स में लगाए जाते हैं पीछे का व्यू देखने के लिए, तो वो किस तरीके का होता है, वो कॉन्केव मिरर होता है, वो एक तरीके का convex, sorry friends convex mirror होता है। और जो कॉन्वेक्स मिरर है, जो उत्तल दर्पण है, वो हमेशा किस तरीके का बनाता है, वह हमेशा एक छोटा आभासी और सीधा, उत्तल दर्पण से हमेशा छोटा आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है। तो इसका सही ऑप्शन होगा diminished virtual and erect image. Next है, in summer season the top and the outer surfaces of the house are painted white because. गर्मियों के मौसम में घर की ऊपरी और बाहरी सतह को सफ़ेद रंग दिया जाता है क्योंकि, फ्रेंड जो गर्मी के टाइम पे आप देखोगे हम अधिकतर कपड़े भी आप लोग क्या है वाइट कलर के ज़्यादा पहनना पसंद करते हैं। क्यों ऐसा होता है, क्यों रंग दिया जाता है? क्योंकि जो वाइट है, जो सफ़ेद रंग है, reflects more heat energy and absorb less heat energy. वो क्या करता है, कम ऊष्मा को अवशोषित करता है, बहुत कम हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है और ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर देता है, हीट एनर्जी को वापस रिफ्लेक्ट कर देता है। इसलिए हम क्या करते हैं, घर की बाहरी दीवारों को हमेशा गर्मियों के टाइम में सफ़ेद रंग से रंगवाते हैं। तो इसका सही आंसर होगा white surface reflects more heat energy and absorb less heat energy. सफ़ेद सतह अधिक ऊष्मा परावर्तित करती है और कम ऊष्मा ऊर्जा अवशोषित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि ion X two positive has contain eighteen electrons and twenty neutrons, name the element. एक ऐसे आयन का नाम बताना है जिसमें 18 इलेक्ट्रॉन है और 20 न्यूट्रॉन है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप ध्यान देने वाली बात है कि 18 इलेक्ट्रॉन है। क्यों इसमें 18 इलेक्ट्रॉन है? क्योंकि इसने दो अपने इलेक्ट्रॉन किसी को डोनेट किए। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज लगा है। जो भी वो आयन है, जो भी है उसके ऊपर two positive, two positive charge का मतलब होता है कि इसने दो इलेक्ट्रॉन अपने किसी को डोनेट किए हैं। तो अब उसके पास कितने बचे? 18। अगर मैं 18 में दो मिला देती हूँ तो कितने बन जाते हैं? 20। तो आप जानते हैं कि 20 एटॉमिक नंबर किसका होता है? कैल्शियम का। तो ये कौन सा आयन है? कैल्शियम। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं।
Digestion of carbohydrate, protein and fat is completed by the action of. Carbohydrate, protein और वसा का पाचन किसकी क्रिया से होता है? तो आप सभी जानते हैं कि अगर कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पाचन, डाइजेशन का जो काम है वो कब होता है? जब उसमें इंटेस्टाइनल जूस मिलता है, आंत्र रस मिलता है। उसके बाद क्या होता है, पूरी तरीके से कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पाचन कंप्लीट होता है इंटेस्टाइनल जूस मिलने के बाद। नेक्स्ट हम बात करते हैं, some salt absorb water from the atmosphere and dissolve in it, the property of these salts is. कुछ लवण वातावरण से जल को अवशोषित करते हैं और उसमें घुल जाते हैं। या फ्रेंड्स आपने देखा होगा अगर नमक को आप खुले जगह में रखते हो तो थोड़े समय बाद वो गीला गीला सा दिखाई देगा, उसमें नमी सी आ जाती है। तो ये जो प्रक्रिया है लवण की, सॉल्ट की जो ये प्रॉपर्टी है उसको हम क्या कहते हैं, डेलिक्यूसेंस। उसको क्या कहा जाता है, प्रस्वेदन। डेलिक्यूसेंस की प्रोसेस होती है। इसमें क्या होता है, जो नमक है वो मॉइस्चर के संपर्क में आके एटमॉस्फेयर, हवा के साथ मिलकर क्या कर लेता है, जल जैसा जल में अवशोषित हो जाते हैं। तो इसे क्या कहा जाता है, डेलिक्यूसेंस की प्रोसेस कहा जाती है, प्रस्वेदन कहा जाता है। यही कुछ और प्रक्रियाएं आपको दी गई हैं, डिहाइड्रेशन, निर्जलीकरण। तो ये आप जानते हैं कि अगर जल की क्या हो जाए, कमी हो जाए तो हम क्या कहते हैं, डिहाइड्रेशन हो गया, निर्जलीकरण की प्रक हो गया। वाष्पीकरण आप जानते हैं, किसी भी सतह से पानी का भाप बनकर उड़ जाना क्या कहलाता है, वाष्पीकरण, एवोपरेशन कहलाता है। व्हेन वाटर, जब पानी क्या बन जाता है वाटर वेपर्स में, when water changes into water vapour. Last है हाइड्रेशन। हाइड्रेशन के जलयोजन क्या होता है, जब कुछ भी, कोई भी सब्सटेंस किसके साथ, वाटर के साथ, एच टू ओ वाटर के साथ रिएक्शन करता है, तब हम उसे कहते हैं हाइड्रेशन प्रोसेस, यानी जलयोजन की प्रक्रिया हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, for human ear the range of the audible frequency is. Friends बहुत कॉमन क्वेश्चन है, आप सब जानते होंगे कि जो मानव है उसको, उसकी श्रव्य आवृत्ति कितनी, मतलब कितनी आवाज़ को, कितनी आवृत्ति की आवाज़ को हम लोग सुन सकते हैं। तो ये हम जानते हैं ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक की आवाज़ को मानव कानों से सुना जा सकता है। इससे कम या इससे ज़्यादा की आवाज़ को हम लोग सुन नहीं सकते हैं। तो मानव कान के सुनने की क्षमता कितनी होती है, ट्वेंटी हर्ट्ज से twenty thousand hertz. So friends आज के ये हमने क्वेश्चंस कंप्लीट किए हैं, ट्वेंटी से ज़्यादा ही हमने क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं और कोशिश की है कि अच्छे से हम इन क्वेश्चंस को समझ पाएँ। अगर कोई भी आपकी क्यूरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं फ्रेंड्स। और अगर आप इसके साथ और डिटेल्ड लेक्चर चाहते हैं या फिर चाहते हैं इनमें से कोई ऐसा टॉपिक है जो मैं आपको कंप्लीट करवाऊं, तो आप वो भी कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बता सकते हैं। मैं ज़रूर कोशिश करूंगी कि वो टॉपिक मैं आपका क्लियर करवा दूं। So thank you friends for watching. Please do like, share and subscribe.